29 अगस्त 1905 सोमेश्वर दत्त जी के घर पे एक लड़के ने जन्म लिया, जिसे आज हम Major Dhyan Chand जी के नाम से जानते हैं। ये एक महान hockey प्लेयर थे जिनकी प्रतिभा को पूरी दुनिया ने सलाम किया। यहाँ तक कि जर्मनी के जो तानाशाह थे हिटलर, वहां से लेके डॉन ब्रैडमैन जो कि ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर थे, उन सब ने इनके खेल की बहुत ही ज़्यादा तारीफ की। इनकी जो hockey खेलने की स्किल्स थी वो इतनी ज़्यादा अच्छी थी कि जब ये hockey खेलते थे तो बॉल पे इतना ज़्यादा कंट्रोल था कि बॉल hockey से बिल्कुल चिपक के रहती थी और उनके अपोनेंट को लगता था कि इनकी जो hockey है उसमें कुछ ना कुछ अलग है। इसीलिए जब वो हॉलैंड में hockey खेल रहे थे तो मैच के बाद उनकी hockey को तोड़ के देखा गया कि कहीं इसके अंदर मैग्नेट तो नहीं है। इन्होंने पहले ही मैच में तीन गोल दागे और टोटल इनके 35 गोल्स हैं ओलंपिक में। अगर इंटरनेशनल की बात करें तो इन्होंने 400 से ज़्यादा गोल्स किए हैं। ये सारी अचीवमेंट जो उन्होंने अचीव की, ये सिर्फ टैलेंट ही नहीं था, इन्होंने इसके लिए काफ़ी ज़्यादा हार्डवर्क किया है। इनका जो कंट्रीब्यूशन है इंडियन स्पोर्ट्स में वो बहुत ही ज़्यादा है। इसीलिए हम इनकी जो बर्थ एनिवर्सरी है 29 अगस्त, उस दिन National Sports Day 2012 से मनाना स्टार्ट कर चुके हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम उनके निजी जीवन और करियर दोनों के बारे में बात करते हैं, जो कि आपको मोटिवेट, इमोशनल और प्राउड फील कराएगा। ध्यान जी का जन्म 29 अगस्त 1905 को यूपी के Allahabad में हुआ था। उनके जो फादर थे वो British Army में soldier थे। अगर उनके बचपन की बात करें तो बचपन में उन्हें रेसलिंग करना बहुत ही ज़्यादा पसंद था, लेकिन 1922 जब उनकी एज सिर्फ 16 साल की थी, उन्होंने army ज्वाइन कर ली और army ज्वाइन करने के बाद उनका जो इंटरेस्ट था वो hockey की तरफ बढ़ता ही गया। उनका इंटरेस्ट आप इस बात से जान सकते हैं कि रात के अंधेरे में सिर्फ चांदनी रात में, मतलब मूनलाइट में ही वो अपनी army ड्यूटी पूरी करने के बाद प्रैक्टिस किया करते थे। तो उनका नाम सिर्फ Dhyan Singh था, लेकिन वो चांदनी रात में प्रैक्टिस करते थे तो उनके जितने फ्रेंड्स थे वो उन्हें चांद कह के बुलाते थे, इसीलिए आगे चल के उनका नाम Major Dhyan Chand पड़ गया। उन्होंने अपने हार्डवर्क के बदौलत अपने आप को एक hockey में बहुत ही बड़ा प्लेयर बनाया, इसीलिए उनका army में प्रमोशंस भी होते रहे। उन्होंने अपना पहला इंटरनेशनल न्यूजीलैंड के अगेंस्ट में 1926 में खेला था, लेकिन 1927 में जब उन्होंने लंदन में एक चैंपियनशिप खेली, वहां पे उन्होंने 72 में से 36 गोल खुद ही दागे थे। लेकिन उनकी जो सबसे बड़ी अचीवमेंट थी वो आनी बाकी थी, वो हुई 1928, जहां पे उन्होंने सबसे पहला अपना ओलंपिक गेम खेला, जो कि नीदरलैंड में हुआ था, और वहां पे उन्होंने भारत को गोल्ड मेडल दिलाया। उसके बाद नेक्स्ट ओलंपिक जो कि 1932 में हुआ था अमेरिका में, वहां पे उन्होंने अमेरिका को 24-1 से हराया। ये बहुत ही बड़ी और शर्मनाक हार थी अमेरिका के लिए। उसके बाद नेक्स्ट जो बड़ा इवेंट हुआ था 4 अगस्त 1936 बर्लिन में, ये इंडिया और जर्मनी के बीच में फाइनल मैच था hockey का, जिसको देखने के लिए वहां के तानाशाह हिटलर भी आए हुए थे। अगर फर्स्ट हाफ की बात करें तो मुकाबला कांटे का था, लेकिन टीम इंडिया ने वन जीरो से बढ़त बना रखी थी। लेकिन सेकेंड हाफ का जो ब्रेक हुआ तो ग्राउंड को गीला कर दिया गया, जिसकी वजह से इंडियन खिलाड़ी को तकलीफ हो रही थी, क्योंकि जो उनके शूज थे वो बहुत ही ज्यादा स्लिप हो रहे थे, क्योंकि उसकी जो क्वालिटी थी वो बहुत ही ज्यादा बेकार थी। लेकिन Major Dhyan Chand जी ने वहां पे हार नहीं मानी, उन्होंने अपने जूते उतारे और सात गोल किए उसके बाद। और हिटलर जो कि वहां के तानाशाह थे, मैच के बीच में ही वहां से चले गए। उन्होंने ध्यानचंद जी को बुलाया और उन्हें एक अच्छी जॉब ऑफर की जर्मनी में, और साथ ही साथ जर्मनी की टीम से खेलने का प्रस्ताव भी दिया। लेकिन Major Dhyan Chand जी ने मना कर दिया, उन्हें इंडिया से खेलना पसंद था। उन्होंने 1948 में रिटायरमेंट ले लिया। उनको 1956 में पद्म विभूषण, जो कि बहुत ही ज्यादा प्रेस्टिजियस अवार्ड है इंडिया में, वो उनको मिला। लेकिन जो उनके आखिरी के दिन थे वो बहुत ही ज्यादा तकलीफ में गए। उनको लीवर कैंसर था और पैसों की कमी होने के कारण वो एक अच्छे हॉस्पिटल में अपना इलाज नहीं करा पाए और उनकी जो डेथ है वो 3 दिसंबर 1979 को एम्स के हॉस्पिटल में हो गई, जो कि दिल्ली में है। अगर Major Dhyan Chand जी की स्टोरी ने आपको मोटिवेट किया हो, इंस्पायर किया हो, इमोशनल किया हो और आपको प्राउड फील कराया हो, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिए और बने रहिए हमारे साथ ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।